So guys, welcome to Play Console. आज के इस वीडियो में बात करेंगे sony के next state of play event के बारे में, क्योंकि इसकी डेट और टाइम जो है वो ऑफिशियल कंफर्म हो चुकी है sony की तरफ से। यहाँ पे इसकी डिटेल्स क्या है, कब देने वाला है ये इंडिया में और क्या मेजर गेम्स आपको देखने को मिल सकते हैं, इस वीडियो में मैं सारी चीज़ें इस next state of play event के बारे में आपको बताऊंगा। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली मेरे अपकमिंग सारी लेटेस्ट गेमिंग न्यूज़ और गेमिंग रिव्यू रिलेटेड वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुंचे। फाइनली इतने टाइम से लीक निकलकर सामने आ रही थी कि मार्च में sony का एक बहुत बड़ा state of play event होने वाला है और कई सारे हमें रिवील्स इसमें देखने को मिलेंगे। मैंने कई सारे वीडियोस इसके ऊपर बनाई थी कि टॉम हेंडरसन ने लीक दिया है, अकॉन एन जी टी ने लीक दिया है, मल्टीपल बड़े बड़े इंसाइडर्स ने लीक दिया था। अब फाइनली यहाँ पे मार्च में हमें एक state of play event देखने को मिलेगा। यहाँ पे sony की तरफ से ऑफिशियल कंफर्म हो चुका है इसका डेट और टाइम, और उन्होंने कुछ डिटेल भी शेयर किया है। तो क्या है इनकी डिटेल्स मैं आपको दिखा दूं तो according to PlayStation blog post, a new State of Play is upon us. Join us this Wednesday March nine at two P M Pacific, five P M Eastern, eleven P M C E T for new reveals and a eye-catching update for P S five and P S four titles. Note, we won't have any updates on PlayStation V R two titles or hardware in this broadcast. The show is clocking in around twenty minutes, give or take, with a special focus on highlighting great games coming from some of our beloved Japanese publishers, though we will have a few updates from other developers located around the world too. तो ये कहना है PlayStation blog post का। अब यहाँ पे इन्होंने काफ़ी कुछ डिटेल्स कंफर्म कर दी है इस स्टेट ऑफ प्ले के रिगार्डिंग। सबसे पहली जो डिटेल इन्होंने दी है ये बताई गई है कि मार्च नाइन में ये इवेंट होने वाला है, यानी कि आज के दिन ये इवेंट होने वाला है। और यहाँ पे टाइम जो बताई गई है वो बताई गई है two P M Pacific time, which mean के अगर इसे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से कन्वर्ट की जाए तो ये इवेंट आपको सुबह साढ़े तीन बजे देखने को मिलेगा लाइव प्लेस्टेशन के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे, आई जी एन पे और अदर क्रिटिक्स यूट्यूब चैनल पे भी। तो मल्टीपल जगह पे आप इस इवेंट को देख सकते हैं लाइव, बट इसके लिए आपको साढ़े तीन बजे सुबह में उठना पड़ेगा इस इवेंट को देखने के लिए, अगर आप इस इवेंट के लिए एक्साइटेड हैं। अब यहाँ पे फर्दर इन्होंने काफ़ी कुछ डिटेल शेयर किया है। सबसे पहले इन्होंने ये चीज़ ऑफिशियल कंफर्म कर दिया है कि यहाँ पे कोई भी P S V R two के रिगार्डिंग आपको टाइटल्स देखने को नहीं मिलेंगे, which mean के कोई नया गेम जो P S V R two में आने वाला है, लॉन्च होगा, ऐसा कोई आपको गेम देखने को नहीं मिलेगा। तो ये event P S V R two के ऊपर फोकस नहीं होने वाला है और ना ही यहाँ पे प्लेस्टेशन के हार्डवेयर के ऊपर ये फोकस होगा, which mean के कुछ नया आपको टेक्नोलॉजी दिखाया जाएगा, फीचर्स दिखाए जाएंगे पी एस फाइव के, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। यहाँ पे ना ही कंसोल के रिगार्डिंग ना ही हार्डवेयर के रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट्स आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली ये जो इवेंट है ये सिर्फ और सिर्फ गेम्स के ऊपर फोकस किया जाएगा। और यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि इस ब्लॉग पोस्ट में उन्होंने ये भी कंफर्म किया है कि यहाँ पे आपको कुछ नए रिव्यूज भी देखने को मिलेंगे।
Which mean के जो गेम अभी अनाउंस नहीं हुए हैं, जिनका टीजर ट्रेलर नहीं आया है, जो रूमर्स थे, उन सारे गेम्स का भी आपको ट्रेलर देखने को मिल सकता है। अब वो कौन कौन से गेम है मैं आपको आगे बताऊंगा। और यहाँ पे ये भी चीज़ नोट करने वाली बात है कि यहाँ पे इन्होंने जापानीज पब्लिशर के बारे में मेंशन किया है, which mean कि आपको ज़्यादातर जो गेम्स है वो जापानीज पब्लिशर की तरफ से देखने को मिलेंगे, जापानीज स्टूडियो की तरफ से। तो देखते हैं इन जापानीज स्टूडियो में क्या क्या हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि sony जापान का है तो यहाँ पे जापानीज स्टूडियो को पहले प्रायोरिटी दी जाती है, तो इसीलिए इस इवेंट में जापानीज स्टूडियो के कई सारे गेम्स हमें दिखाए जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि यहाँ पे आपको प्लेस्टेशन स्पार्टकस देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब प्लेस्टेशन स्पार्टकस क्या है मैं आपको बता दूं, ये एक कोड नेम है और ये एक सर्विस होने वाला है प्लेस्टेशन की तरफ से, just like Xbox Game Pass. ये बेसिकली एक्सबॉक्स गेम पास का कंपेटिटर है और उसी को बीट करने के लिए मार्केट पे लॉन्च किया जा रहा है। बट इसके रिगार्डिंग ज़्यादातर लीक्स और रूमर आई थी, अभी ऑफिशियल कंफर्म नहीं आया था, बस कोड नेम आया था स्पार्टकस। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे रिपोर्ट ये निकल के आई है और टॉम हेंडरसन ने इसके अकॉर्डिंग ट्वीट किया है कि यहाँ पे प्लेस्टेशन स्पार्टकस जो है इसमें रिवील नहीं होने वाला है, फ्यूचर शोकेस में वो रिवील होगा। अब प्लेस्टेशन स्पार्टकस के बारे में अगर आपको नहीं पता है क्या है तो इसके ऊपर मैंने एक डिटेल सेपरेट वीडियो बनाकर रखा है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक ऊपर कार्ड मिलेगा, जाकर जरूर देखो उस वीडियो को। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं नए रिवील्स आपको क्या देखने को मिल सकते हैं इस इवेंट में, जो नए रिवील्स के बारे में इस ब्लॉग पोस्ट में मेंशन किया गया है। तो तीन गेम जो हैं जिनके लीक्स काफी ज्यादा निकल कर सामने आ रहे हैं, जो आपको इस इवेंट में शायद देखने को मिल सकते हैं, वो है मेटल गियर सॉलिड का रीमेक, स्लाई कूपर का एक रीमेक गेम, या फिर इनफेमस का रीमेक या फिर सीक्वल, जो भी गेम है इनफेमस का आने वाला है जिसके लीक्स आ रहे हैं। तो इन तीनों में से कोई भी गेम आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा शायद लास्ट ऑफ अस वन का रीमेक या फिर लास्ट ऑफ अस टू का डायरेक्टर कट, ये भी हो सकता है, बट ऑफिशियल कोई कंफर्मेशन नहीं है इसके रिगार्डिंग। इसके अलावा सबसे बड़ा सवाल, क्या इसमें गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक होने वाला है? तो डेफिनेटली इसमें गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इसका रिलीज डेट हमें पता है state of play event में कंफर्म होने वाला था। सारे बड़े बड़े ऑथेंटिक लीकर्स ने इसकी कंफर्मेशन की थी, तो हाईली पॉसिबिलिटी है कि इस इवेंट में आपको गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक का रिलीज डेट देखने को मिल जाए, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो ये लोग ब्लॉग पोस्ट में जरूर मेंशन करते कि गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक इस इवेंट में नहीं होने वाला है। जस्ट लाइक इन्होंने काफी टाइम पहले किया था, एक मिनी स्टेट ऑफ प्ले किया था, जहां पे ऐसे ही ब्लॉग पोस्ट में उन्होंने मेंशन कर दिया था कि ना ही होराइजन फॉरबिडन वेस्ट ना ही गॉड ऑफ वॉर उस इवेंट में होने वाला है। बट इस केस में ऐसा है नहीं, गॉड ऑफ वॉर के रिगार्डिंग यहाँ पे कोई भी डिटेल्स नहीं दी गई है, which mean कि गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक इस इवेंट में हो सकता है। इसके अलावा हॉगवर्ट्स लेगेसी डेफिनेटली इस इवेंट में होने वाला है, हंड्रेड परसेंट इसकी लीक्स निकल के आ रही है बड़े बड़े इंडस्ट्री इंसाइडर की तरफ से। तो हॉगवर्ट्स लेगेसी के सबसे ज्यादा चांसेस हैं इस इवेंट में होने के। बट एक चीज मैं आपको बता दूं, अगर यहाँ पे God of War Ragnarok reveal नहीं होता है, इसका रिलीज डेट नहीं दिखाया जाता है, तो यहाँ पे बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है कि इसका एक सेपरेट शोकेस किया जाए, just like Gran Turismo seven या फिर घोस्ट वायर टोक्यो। रिसेंटली उनका भी प्ले स्टेशन में स्टेट ऑफ प्ले शोकेस किया गया है, सेपरेट शोकेस सिर्फ उन्हीं गेम का मेंशन किया गया है। तो वैसे ही कुछ सिचुएशन हमें गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक में भी देखने को मिल सकता है।
अगर ये इस इवेंट में नहीं होता है तो, बट I think ये इस इवेंट में होने वाला है। तो ये है details next state of play event के रिगार्डिंग, जो कि ऑफिशियल कंफर्म डिटेल्स है जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। सारी चीजें कंफर्म है, this time no leaks, no rumour, just official confirmation. अब यहाँ पे आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है और आप क्या आज साढ़े तीन बजे सुबह में जाकर इस इवेंट को देखेंगे, आप एक्साइटेड हैं इस इवेंट को देखने के लिए? आप मुझे कमेंट में अपने ओपिनियन जरूर दें इस इवेंट के रिगार्डिंग। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली मेरी अपकमिंग सारी लेटेस्ट गेमिंग न्यूज और गेमिंग रिव्यू रिलेटेड वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर आपको लगता है कि मेरा कंटेंट हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव होता है तो मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.